अगर आप डॉग से प्यार करते हैं और उनके साथ मस्ती करना चाहते हैं तो आपके लिए 3 दिसंबर की रात 9 बजे तक का मौका है। दिल्ली के NSIC Okhla ground में पेट्स शो का आयोजन किया गया है। यहाँ डॉग्स खूब मस्ती कर रहे हैं।
दिल्ली के ओखला में पेट शो। यहाँ जैकी है तो वहीं जार भी है, कूल बॉय और बैड बॉय भी है। मानो ये 2 दिन के लिए डॉग्स की मस्ती का अड्डा बन गया है। अगर आप दिल्ली में हैं तो अपनी जिंदगी के बिजी शेड्यूल से थोड़ा वक्त निकालें और इनके साथ मस्ती करें। अगर आप डॉग शो में नहीं जा सकते तो हमारे साथ अगले कुछ मिनटों तक इन्हें देखते रहें, क्योंकि यहाँ कई तरह के डॉग्स हैं जो आपका मन मोह लेंगे।
दिल्ली में ओखला के NSIC ground में ये Pet fest शो लगा हुआ है, जहां पे पेट्स की ग्रूमिंग से लेकर के वो किस तरह के करतब दिखा सकते हैं और साथ ही साथ पेट्स फैशन शो और यहाँ तक कि पेट्स के लिए अलग अलग तरह के खाने की चीज़ें भी यहाँ मौजूद है।
इस नटखट को देखिए, अपने मालिक के साथ शरारत कर रहा है, तो वहीं शो में आने वाले लोगों का आकर्षण भी बना हुआ है। इनका शौक तो शेरों वाला है, हमेशा स्टाइल में रहते हैं। देखिए ना कैसे लायन बनने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं कुछ डॉग्स जंप कर रिंग भी पार कर रहे हैं।
कुछ लोगों से चलते हैं और बात करते हैं कि आखिरकार उनके कुत्ते यहाँ पे कितना ज़्यादा इंजॉय करें। हम इन्हीं से बात करते हैं। एक्सक्यूज मी सर, आपके डॉग का नाम?
मोगली।
मोगली। अरे तो ये आपने इसको टैग दिया है बैड बॉय, मतलब ऐसा क्यों?
हाँ, they tagged him back. See, that's why.
तो ये आपकी मानता है या फिर नहीं मानता है?
ये बिल्कुल नहीं मानता है।
बिल्कुल नहीं मानता।
नहीं,
फ्रेंडली है या बिल्कुल भी फ्रेंडली नहीं है?
ओवर फ्रेंडली है।
ओवर फ्रेंडली है।
या सो लाइक अगर गैस सिलेंडर देने कोई आया, he will be like go mad.
Okay, तो यहाँ पे कई तरह के फ्रेंडली डॉग्स भी मौजूद है। आपके डॉग का नाम क्या है?
थियो थियो थियो।
थियो। तो थियो बदमाश है या फिर बातें मानता है?
बदमाश,
बदमाश है। थियो बदमाश के साथ तो थियो को आपने टैग दिया कूल बॉय। कूल ये टैग क्यों थियो के लिए?
क्योंकि ये किसी से भी फ्रेंडली नहीं होता।
फ्रेंडली नहीं होता। देखो हम तो इसको पैम्पर कर रहे हैं तो बहुत अच्छा, डॉग से फ्रेंडली नहीं होता।
नहीं होता, नहीं, डॉग से नहीं होता, डॉग से नहीं होता।
यहाँ कई नस्ल के डॉग्स हैं जिन्हें उनके मालिक इस शो में लेकर आए हैं और इन सब की अलग अलग खूबियां भी हैं।
सर आपके डॉग का नाम क्या है?
His name is Zar.
Jar.
Zar.
Jar, ये नाम आपने जार कैसे रखा अपने डॉग के लिए?
So बहुत बड़ा कहानी है इसमें <laughs> because a friend of mine had a pet by the name of Zar, and I was very fond of him. So I said, when I have my pet, I'll keep his name Zar.
Ma'am ये कौन सा ब्रीड है और नाम क्या है इसका?
He is American pitbull terrier और इसका नाम है जैकी।
जैकी।
जैकी। ओह, तो जैकी में जैकी जैसी क्वालिटीज है कि नहीं मैम?
या थोड़ी बहुत क्वालिटीज़ हैं, ज़्यादा नहीं।
ज़्यादा नहीं।
या
तो मैम जैकी की स्पेशलिटी क्या है? जैकी जब यहाँ पहुँचा है पेट फेड में किस तरह से एंजॉय कर रहा है?
ये बस दूसरे डॉग्स को लेकर के थोड़ा सा एग्रेसिव हो रहा है, बाकी ह्यूमंस के साथ he is quite friendly.
तो जहाँ पे हम देख रहे हैं हर तरह के टैग्स दिए गए हैं, cool girl, cool boy, bad boy, तो इसको क्या टैग मिला है?
He has got the first prize for naughtiest dog in the world.
Naughtiest dog.
Yeah.
आप भी अपने डॉग्स को इस शो में शामिल कर सकते हैं। इस शो में शामिल होने के लिए एंट्री फीस है, लेकिन अगर आप इंडियन डॉग्स के साथ आएंगे तो कोई पैसे नहीं लगेंगे। डॉग्स के लिए art gallery, live music event, kids and pets zone. पहली बार पेट्स के लिए एक टैलेंट शो भी आयोजित किया गया है। इस दौरान आपके डॉगी को अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए 1 मिनट का वक्त मिलेगा। इस शो के लिए प्राइज मनी 60,000 रुपए है। आपके पेट्स भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं। इसके अलावा डॉग फैशन शो और सिक्योरिटी डॉग शो जैसे कई प्रोग्राम होंगे। इस शो की खास बात यह है कि यहाँ पर डॉग्स के लिए डिजाइनर कपड़े और डिजाइनर बेल्ट भी मौजूद है।
पेट फेड में कई ऐसी जगहें हैं जहाँ पे गेमिंग जोन और प्ले जोन के अलावा अलग अलग फैशन की चीज़ें भी हैं डॉग्स के लिए। तो फिर हर ब्रीड के और हर एज ग्रुप के कुत्तों के लिए नायाब चीज़ें भी आप कह सकते हैं। उनके ड्रेसिंग, अगर आप जीन्स लेना चाहें या शर्ट्स लेना चाहें या अलग अलग तरह की टोपियाँ लेना चाहें, वो भी यहाँ पर मौजूद है। मैम अगर मैं जेरी की बात करूँ तो बहुत क्यूट है ये, और इसके लिए अगर आपको कोई फैशनेबल सा ड्रेस लेना हो तो क्या ले रही हैं?
हाँ, T-shirt, polo T-shirt, yeah.
Polo T shirts. तो जेरी को सूट करता है, पहनता है, अच्छा लगता है जेरी को?
हाँ, he likes it.
Dogs के लिए art gallery, live music event, kids and pet zone जैसी कई सुविधाएं भी यहाँ पर मौजूद हैं। 100 से भी ज्यादा स्टॉल्स पर आप शॉपिंग से लेकर पेट्स की ग्रूमिंग तक करवा सकेंगे।
क्या चीज़ सबसे ज़्यादा है जिसकी डिमांड यहाँ पे जो पेट फेड में लोग आए हैं अपने कुत्तों के लिए कर रहे हैं?
Tuxedos.
टक्सीडोज।
Yep.
तो ये एक बहुत ही डिफरेंट चीज़ है, मैं आपको दिखाती हूँ। आपने बहुत कम कुत्तों को देखा होगा टक्सीडो पहन करके। तो अगर फैशनेबल अटायर हम ह्यूमन बींग्स पहनते हैं तो ये फैशनेबल अटायर डॉग्स के लिए भी है। एक और चीज़ सर पूछना चाहूँगी, आपका गुड नेम?
अर्पण।
अर्पण। तो टक्सीडो में कुत्ते कंफर्टेबल रहते होंगे?
बहुत ज़्यादा। So yeah, we make it with bio washed clothing and it is human grade.
यानी कि जो उनके बॉडी कंपोजिशन होता है, जिस स्टाइल के उनको,
उनको फर, उन ब्रीड स्पेसिफिक, ये जितने भी क्लोथ्स हैं, ये these are all breed specific.
अगर यहाँ आना चाहते हैं तो याद रखिए 3 दिसंबर रात 9 बजे तक आप इस शो का लुत्फ उठा सकेंगे।
यहाँ पे केवल डॉग ओनर्स ही नहीं बल्कि एनिमल लवर्स ही भारी संख्या में पहुँच रहे हैं और ये वीकेंड दिल्ली वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा खास है। दिल्ली के NSIC ground से वीडियो जर्नलिस्ट नवीन चौहान के साथ हर्षा चंदवानी, न्यूज़ स्टेट, उत्तर प्रदेश।
दरअसल इंसान की तरह पेट्स का भी सामाजिक होना ज़रूरी है। पेट्स अपने जैसे दूसरे पेट्स से मिलने के लिए उतावले भी रहते हैं, लेकिन दिल्ली जैसे भीड़भाड़ वाले महानगर में अपने पालतू पशुओं के साथ बाहर निकलना भी मुश्किलों भरा होता है। ऐसे में इस तरह का शो इनके और इनके चाहने वालों के लिए किसी जन्नत से कम नहीं है।
ह्यूमन बींग्स के लिए सोशलाइज करना जितना इंपॉर्टेंट है, उतना ही सोशलाइज करना डॉग्स के लिए भी ज़रूरी है। और ये खास करके जो पेट फेड है, एक ऐसा पेट फेस्टिवल है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हर तरह के ब्रीड्स के डॉग्स मौजूद हैं और एक दूसरे से मिंगल भी हो रहे हैं और सोशलाइज भी हो रहे हैं।
कूल बॉय हो या बैड बॉय, इस पेट शो में आकर हर डॉगी खुशी से झूमता नजर आ रहा है। और हो भी क्यों नहीं, आखिर बंद कमरों और बालकनी से निकलकर खुले मैदान में अपने तरह के दूसरों से मिलना भला किसे अच्छा नहीं लगता।
कुछ लोगों से बात करते हैं। आप वॉलंटियर्स हैं यहाँ पे, बीइंग अ वॉलंटियर, ये जो लोग आ रहे हैं, कुछ एनिमल लवर्स आ रहे हैं, कुछ यहाँ पे अपने पेट्स के साथ आ रहे हैं, उनका कैसा रिएक्शन है?
लोग एक्चुअली बहुत खुश हैं यहाँ पे आके एंड सबने अपने पेट्स छोड़ दिए and very happily everybody is playing एक दूसरे के साथ, दूसरे ओनर्स के साथ। They are enjoying a lot.
So basically it's a cute weekend for them.
I'm very happy. ये मेरा first experience है Pet Fed में and very very impressed by this. This is a great place where you can meet different dogs and different breeds, and I'm very very happy for this.
इंसान की तरह पेट्स भी मूडी होते हैं। यहाँ कुछ ऐसे पेट्स भी हैं जिनको यहाँ आए दूसरे पेट्स तो पसंद है, लेकिन लोगों की भीड़ से उन्हें परेशानी हो रही है। अब इस जुगनू को ही देखिए, ये साहब किसी से मिलने को तैयार ही नहीं हो रहे हैं।
Jugnu, I think is afraid of the crowd right now, not of the dogs, but जो यहाँ पे जो भीड़ है उसको भीड़ से थोड़ा, हम भी brought him last time as well, तो तब भी उसको रश से थोड़ी प्रॉब्लम थी। He is meeting the dogs, but जब when जैसे क्राउड आता है तब उसको थोड़ा डर लगता है।
दरअसल विदेशों की तरह हमारे देश में अभी पेट्स को लेकर इतनी जागरूकता नहीं है। दिल्ली जैसे शहर में पेट्स के लिए आउटडोर एंटरटेनमेंट की कोई व्यवस्था नहीं है। यही वजह है कि ऐसे आयोजनों का पेट्स लवर बेसब्री से इंतजार करते हैं।
इस तरह के भी डॉग लवर्स हमारे यहाँ हैं जिनके पास हर तरह के डॉग की ब्रीड्स अवेलेबल है और खुद तो फ्रेंडली हैं ही, और साथ साथ जितने लोग हैं इनके एरिया में वो भी तमाम फ्रेंडली है, उनके डॉग्स भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली जोन में है। आपका नाम क्या है?
ईशा।
ईशा। ईशा, एक बात बताइए, सबसे ज़्यादा खासियत क्या है ये पूडल की? कोई एक ऐसी हरकत, कोई ऐसा ट्रेट बताइए जो इसको बिल्कुल सूट करती है, इसकी करेक्टर।
ये लोग बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है और इनको मतलब they are very, they give you a very positive vibe and they are very active. So yeah, and they are very good looking. <laughs>
Dogs हमेशा अपने घर पे रहते हैं, बाहर नहीं निकालने का टाइम मिलता हम लोगों को बिल्कुल भी। प्लस बाकी सारे कैफ़ेज़, मूवी थिएटर्स जहाँ पे भी आप जाते हो कुछ भी पेट फ्रेंडली नहीं है। तो पेट फेड एक ऐसी जगह है जहाँ पे अपने डॉग्स, कैट्स सबको लेके आ सकते हो and you can have fun, you can socialize with them.
इतना ही नहीं, इस शो में डॉग्स के लिए नए नए डिजाइन और फैशनेबल कपड़े भी मौजूद हैं। पेट्स लवर के मुताबिक डॉग्स को इस तरह के कपड़े काफी पसंद आते हैं।
हमारे पास सारी हैंडमेड एक्सेसरीज हैं एंड यहाँ पे हर एक डॉग का हर एक साइज़ आपको अवेलेबल होगा। आप कस्टमाइज बना सकते हैं, इंडियन होए, कोई फैंसी किसी ओकेजन का होए, एनीथिंग आपको जो चाहिए यहाँ पे हम बना सकते हैं एंड हमारे पास अवेलेबिलिटी है।
पेट फेड में शुरुआत से ही हम आपको बता रहे हैं, जब से हमने इंटर किया है कई तरह के अलग अलग मूड्स के हमें डॉग्स देखने को मिले। अलग अलग ब्रीड्स के तो हैं ही साथ साथ, लेकिन उनके मूड स्विंग्स भी बहुत अलग है। जैसे कि हमारे सामने जो लैब्राडोर है, इसका नाम है लड्डू और ये लड्डू की तरह ही क्यूट है, जैसे कि इनके जो प्रियंका में बता रही हैं जिनका ये डॉग है। प्रियंका, हम देख रहे हैं कि पिंक कलर का बैंड है, उसके ऊपर लिखा हुआ है ट्रू लव। लड्डू ऐसा क्या यहाँ पर खोजने आए हैं जिसके चलते
His love. His love. He's seeking for his love of life.
Love of his life.
Exactly.
तो आपको लगता है कि पेट फेड एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म उसे मिल गया है जहाँ पे उसे ज़रूर अपनी सोलमेट मिल जाएगी?
To find one. ज़रूर ज़रूर ज़रूर. We are in this hope. <laughs>
अच्छा प्रियंका, अगर हम बात करें पेट फेड की, जहाँ पर आप लड्डू को लेकर के आई हैं, तो प्रियंका ये पेट फेड कितना अच्छा लग रहा है आपको और आपको क्या लगता है कि इस तरह के फेट्स होने चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल होने चाहिए and that's so nice for getting dog social. और ये बहुत अच्छा है कि उनको सोशल प्लेटफॉर्म मिल रहा है, सोशल होने का मौका मिल रहा है, तो it's nice, अच्छा है।
हम एक बार आपको कैमरे से दिखा भी देते हैं कि लड्डू का जो बैंड है ये पिंक कलर का बैंड है, क्योंकि लड्डू अपने लिए एक सोलमेट ढूंढ रहे हैं। साथ ही साथ इनका एक बहुत क्यूट सा रेड कलर का बो है जो कि ऑलरेडी एक लव का साइन है कि वो अपने लिए एक बेटर हाफ ढूंढ रहे हैं।
कपड़े ही नहीं, यहाँ पेट्स के लिए खाने पीने की सुविधाओं का भी पूरा ध्यान रखा गया है। यहाँ कई आइटम तो ऐसे हैं जिसे पेट्स के साथ साथ इंसान भी चाव से खा सकते हैं।
ऐसा है कि जब जो इनकी मैन्युफैक्चरिंग होती है, इसमें कोई भी हम आर्टिफिशियल फ्लेवर्स यूज़ नहीं करते, कुछ भी आर्टिफिशियल यूज़ नहीं होता। सो जो नॉर्मल इंसानों के बिस्किट जैसे बनते हैं, सेम इंग्रेडिएंट से बनते हैं। The only difference is हम इसमें चीनी नहीं डालते, क्योंकि डॉग्स के लिए चीनी ख़राब होती है। सो ये चीनी नहीं है इसमें। इसमें जितना भी मीठापन है वो जैगरी से आता है, जो कि शुगर केन गन्ने से बनता है।
तो अनुभव कह रहे हैं कि जो ये बिस्किट इन्होंने अभी खाया है और अनुभव ने ये बिस्किट खाया है, अनुभव कह रहे हैं कि एक डॉग्स को भी बिस्किट खिलाया जा सकता है। ईशा से कहेंगे, ईशा प्लीज़ अपने डॉग को ये अपने पूडल को ये बाइट खिलाइए ज़रा बिस्किट की। तो ये हमारे सामने एक टेस्ट है देखने का कि इस तरह के बिस्किट सभी अवेलेबल है मार्केट में, जो ह्यूमन ग्रेड बिस्किट्स है जिसे आप भी खा सकते हैं और आपके डॉग्स भी खा सकते हैं।